अपना सेर कुछ न करे तो आखिर वो सेर किस बात कर अगर वो दहारे नहीं, चीखे नहीं, चिलाए नहीं, छल कपट ना करे, जूठ ना बोले, तब मतलब कोई एक्टिवीटी अगर नहीं करे तो फिर वो सेर किस बात कर, फिर जंगल के राजा को कौन भैल्यू देगा, कोई मानेगा उसकी बार नहीं मानेगा ना तभी तो बीच बीच में कुछ ऐसे सबुफे छोड़ते रहते हैं भाई तुम लोग भी कुछ लो मज़े लो और सबुफे छोड़के निकल लिए अगर जूट बोलना है तो अमेरिका जाने की क्या जोगते हैं अपने देश में जगा क्या कम पूर रही है अपने देश में ही बोलते हैं वह ऐसे कई जूट तो रोज बोलते रहते हैं इसको आप जूट बोलते हैं यह तो बोलचाल की भासा में है प्रचलन में हैं और अगर स शेर कुछ बोले, तो उसको भूट सावित करने की क्या जो रखते हैं, वो तो सत्य होता है, राजा की बानी है, ताकतवर की बात है, वो कभी असत्य होता है, लेकिन कुछ लोगों की पागलपन्थी है, बेवज़ा है, क्या करते हैं, बाल के खाल उतारते रहेंगे, अगर हमारा सेर ने कुछ ऐसा बोल ही दिया तो कौन सी किसी की नमक रूटी बंध हो गई कुछ नहीं हुआ और ये तो आम बात है ऐसे तो रोज ही कुछ न कुछ बोले जाते हैं अब कितने जूट के पीछे परें अब जनता के पास दूसरा तो कोई काम नहीं है एक फ्री का इंटरनेट दीन वर उसका इस्तेमाल करो और सेर का जूट करो अज सेर इतना सातिर है कि कुछ न कुछ हर दो चार दिन पर पाट दिन के बाट जाता है अज़ा जाता है अज। प्राइब काल